नमस्कार सभी किसान भाइयों को मेरा राम राम। मैं आपका लाला ठक्कर, मारुति कृपा अनार मार्केट जीवाणा। आपको ये सूचित करते हुए मुझे बहुत हर्ष हो रहा है कि इस साल की मारुति कृपा अनार मार्केट की शुभारंभ नौ बारह दो हज़ार तेईस को होने जा रहा है और मैं इस आपको इस वीडियो के माध्यम से कहना चाहूँगा कि आप अपना माल लेकर के आ सकते हो। मारुति कृपा अनार मार्केट तीन साल से यहाँ स्थित है। यहाँ पे कोई भी तरह का किसानों को कोई टोकन सिस्टम नहीं है। कोई भी किसानों को ट्रॉली में माल खाली करते वक्त कोई डेढ़ रुपया किलो देने का जरूरत नहीं है। ट्रॉली में माल खाली करते समय किसानों को सीधा लेबर को पचास पैसे किलो के हिसाब से भुगतान करना होगा। और यहाँ कोई किसान को आते वक्त कोई भी टोकन लाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आपको फोन करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी नहीं है। लेकिन इसी के साथ मैं किसानों से ये कहना चाहूंगा कि मारुति कृपा अनार मंडी आपका बेटा लालाभाई का मंडी का शुभारंभ होने जा रहा है। ये नहीं है कि एक ही दिन मंडी नहीं चलने वाली है। मेरी मेरी मंडी अब जब तक किसान मुझे चलाते रहेंगे तब तक चलती रहेगी। तो एक ही दिन ज्यादा माल लेके आना और अपने ही रेट गिरवाना, ऐसा मत कीजिए। मंडी की माल खाली करने की क्षमता एक किलो से एक लाख पच्चीस हजार किलो तक है। मैं सभी किसान भाइयों से फिर एक बार निवेदन कर रहा हूं, मंडी की माली माल खाली करने की क्षमता एक किलो से एक लाख पच्चीस हजार किलो तक है। इसका मतलब होता है एक किलो से एक सौ पच्चीस टन तक मंडी में माल खाली किया जा सकता है। अगर आप किसान भगदड़ मचा के और माल ले आओगे तो इसमें बाजार भी गिरेगी, व्यवस्था भी नहीं कर पाएंगे हम। तो मैं <clears throat> सभी किसान भाइयों से नम्र निवेदन करता हूं कि आप लोग शुभारंभ में आइए, इस महा अनार की मंडी के महाकुंभ का एक हिस्सा होइए। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि आपको बहुत सारा माल लेके आना है। जो रेट ओपनिंग में जाएगा वही दो दिन के बाद रहेगा। ऐसा मत सोचिए कि ओपनिंग है तो बहुत ऊपर जाएगा रेट, ऐसा नहीं हो सकता है।
जो रेट होगा वही रेट आपको आज मिलेगा, तो ओपनिंग के बाद दो दिन बाद भी वही रेट मिलने वाला है। तो सभी किसान भाई इस चीज का बहुत ज्यादा ध्यान दें और इस तरह से माल लाए कि ये आपकी मंडी है। आप लोग इधर भगदड़ मचाओगे तो मेरी गैर व्यवस्था आपकी गैर व्यवस्था है। इस बात का सब लोग बहुत ज्यादा ध्यान दें और उस हिसाब से माल लाए। अब तो शुभारंभ हो रहा है, अब तो चलना है हमको सबको साथ मिलके। तीन चार महीने तक आपका लाला भाई कहीं नहीं जाने वाला है, ठीक है। तो मैं पुनश्च सभी किसान भाइयों का मारुति कृपा अनार मंडी की ओर से हार्दिक स्वागत करता हूं और अपेक्षा करता हूं कि मेरे वीडियो के माध्यम से आप मैंने दी गई सभी सूचनाओं के ऊपर अनुकरण करेंगे और इसी प्रकार जिस प्रकार आपने गत वर्ष मेरा साथ, सहकार और आशीर्वाद दिया था, ये साल भी यही किसानों का साथ, सहकार और आशीर्वाद मेरे साथ रहेगा। इसी कामना के साथ मैं सभी किसान भाइयों को मेरी तरफ से राम राम, जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।